पूछ रहे थे कि हमारे मैनाटिस के लिए भी बगर बैंक कांसेंट बगर खुद की पैसे नहीं लगाते हुए पूरी सरकार के तरफ से एक लाख रुपया स्कीम होना बोलके अभी शेकिल साब ने पूछ रहा था मैं आपको ये खुशकबरी देना है महमुद अली साब ने एक अफ़ते पहले ही सीम साब से मिलके ये ऐसा स्कीम हमारा मैनाटिस में भी बहुत गरीब लोग है बैंक में जी गए तो कांसेट नहीं मिल रहा हमें एक लाख सीधा सीधा देने के स्कीम होना बोलके महमुद साब सीम साब से पूचे थे जब वही था मैं भी सीम साब ने मेरे तरफ देके विकाज मैं फाइनाइन्स मिनिस्टर हूँ मेरे तरफ देके हुकम दे दिये कि दो दिन में मुझे फाइल होना चाहिए हम माइनर्टिस के लिए भी एक लाख रुपया बगर बैंक कांसेंट सीधा- वो एक दो दिन में एक दो दिन में जीवो निकलने वाला है सीम साब ने आल्ड़ी हुकम दे चुके हैं ये कुछ कबरी मैं आपको देना चाहता हूँ ये एक हफते-दस दिन के अंदर सीधा बगर बैंक लोन जो आल्ड़ी आप लोग अप्लिकेशन रख चुके हैं आप ल कांग्रेस पार्टी कभी भी वो मैनार्टी को एक वोट बैंक थरीके से बनके फाइदा उठाए लेकिन अपने भलाई के लिए कुछ काम नहीं करें कांग्रेस पार्टी बोलना एक है करना एक है